बोश्पूरी सिनबा की चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए नेवर मेस अ वीडियो फ्रम लेहरे भोश्पूरी दिनिश जी आमरपली आप दोनों बीच अभी थोड़े दिन पहला बनारस गए हुए थे घाड घूम रहे थे मंदिर गए हुए थे किस तरगा अनुभो रहा था कुछ बताएंगे बहुत ही अच्छा और महां से तो हमारी यादें जो है वो बच्पन से जुड़ी हुई है मैं बनारस में शुरू से रहा हूँ और जब मैं गायकी नहीं करता था तब भी वहां आना जाना लगा रहता था क्योंकि गाजीपूर जो मेरा जिला है वो एकदम सटा हुआ है बन बनारस जो है वो हमारा गड़ रहा वहीं से गायकी की भी आगे बड़ी वहां रेकॉर्डिंग भी हमने शुरूआत एल्बम्स की वहीं से की उसके बाद घाट से मंदिर से सीडियों से वहां के लोगों से पूरा हमेशा संबंद बना रहा तो अब जब किसी फिल्म के लिए या प्रमोशन के लिए या जैसे भी बनारस जाना होता है तो हम लोग सबसे पहले जाते हैं मा गंगा का दरशन करते हैं वहां काशि विश्वनात का दरशन करते हैं तो इस बार भी हम लोग गये हुए थे हमारे गाजीपूर के एक ऐसे परमवीर जो थे अब्दुलहमीद जिन्होंने 65 में आपको भी पता है कि उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ी थी और 7 पैटन टैंक को उन्होंने तोड़ा था जो अभेद था जिसको तोड़ना मुश्किल काम था और उसके दम पे पाकिस्तान ने चड़ाई की थी हमारे हिंदुस्तान पे और उन्ह जानकारी तो आपको सब पता चलेगा. तो उनकी बावनवी पून्यतिती थी तो उसमें हम लोग गय हुए थे और वहाँ जाने के बाद हमको मौका मिला काशी विश्वनात के दर्शन और घोंगने का तो वो हम लोग घोंग के आए झाल